तो हम लोग purchase domain from the Godaddy, Godaddy से हम लोग डोमेन परचेज करेंगे और वहाँ पर उसको मैप करेंगे, राइट, वहाँ पर उसको मैप करेंगे ताकि उस डोमेन हम्म तो कैसे हम लोग परचेज करेंगे उसके पहले थोड़ा हम लोग जानते हैं फंडामेंटल।
ये आईपी एड्रेस उसके साथ।
डायरेक्ट परचेज करना सही नहीं रहेगा, तो फंडामेंटल हमको नॉलेज थोड़ा होना चाहिए। तो क्या फंडामेंटल नॉलेज हमारा है कि एक्चुअली domain name क्या होता है। तो domain name क्या होता है? Domain name एक सिंपल एक नाम होता है। क्या होता है? एक नाम, राइट। जैसे हमारा फ़ोन बुक होता है ना, तो फ़ोन बुक में रखते हैं कि अरविंद सर नाम लिख दिए, सेव क्या किए, मेरा नंबर सेव किए। तो आपको डायल करना पड़ेगा तो क्या करिएगा, डालिए कि अरविंद सर लिखिएगा, अपना ऑटोमेटिक नंबर डायल हो जाएगा। उसी तरह में एक ऑनलाइन वेब डायरेक्टरी होता है, राइट, जहां पर एक नाम के अगेंस्ट में आईपी एड्रेस रिकॉर्ड होता है, जिसको हम बोलते हैं domain name, domain name registry, domain name provider, domain name registrar, right. तो जैसे मोबाइल में एक रजिस्ट्री होता है, कॉन्टैक्ट रजिस्ट्री होता है, उसमें कॉन्टैक्ट डिटेल रजिस्टर करते हैं, उसी तरह में ऑनलाइन में एक domain registrar होता है जो कि डोमेन को रजिस्टर करता है, बोलता है कि भैया इस आईपी एड्रेस में ये नाम है, अगर आप ऑनलाइन ये नाम सर्च करेंगे तो पीछे में ये आईपी एड्रेस को आपको कनेक्ट कर देगा, राइट। कैसे उसका स्ट्रक्चर होता है इसको मैं बेकायदा डिटेल में लिखा हूँ, आपको थोड़ा सा पढ़िएगा और बढ़िया से, मैं उसको डिटेक्ट नहीं कर रहा हूँ इसीलिए, ताकि और थोड़ा डिटेल में आप लोग पढ़ें। और बहुत कुछ इसके अंदर इंफॉर्मेशन है जो मैं अभी उतना डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, लेकिन इंफॉर्मेशन है। स्ट्रक्चर क्या होता है, दो स्ट्रक्चर इसका होता है, एक टॉप लेवल स्ट्रक्चर होता है, टॉप लेवल डोमेन, एक क्या होता है second level domain. Top level मतलब क्या होता है, जैसे हमने सर्च किया Google G double O G L E dot com, ठीक ना, गूगल डॉट कॉम किया तो Google dot co dot in में करता हूँ, तो क्या आता है, एक पेज आता है जो कि पेज हमारा इंडिया से होता है। तो टॉप लेवल डोमेन मतलब क्या होता है, अगर मैं बोलूँ टॉप लेवल डोमेन और इसको मैं तो मैं क्लिक करूँगा तो समझ में आएगा। देखिए देखिए डॉट कॉम मैंने दिया, सॉरी, डॉट कॉम मैंने दिया तो टॉप लेवल हो गया।
Right. Dot O R G, dot E D U, dot co, dot net, dot G O V, dot me, ये सब क्या है? ये सब टॉप लेवल डोमेन है, ये सब है हमारा टॉप लेवल डोमेन। अब डॉट कॉम, डॉट कॉम के अंदर में, अंदर में आ गया हमारा इन, माने India, dot A U Australia, right. तो इस तरह से बहुत सारा डोमेन है, उसको बोलते हैं second level domain, second level domain. हम दिखाएंगे अभी सर्च करके तो और समझ में आएगा। Top level domain and second level domain. देखिए बहुत ही एग्जाम्पल अच्छा है, देखिए यहाँ पर दिखा रहा है ना, shop dot example dot com, shop dot example dot com, ये क्या हुआ? ये टॉप लेवल डोमेन हुआ। Example dot co dot U K, ये क्या हुआ? सेकेंड लेवल डोमेन हुआ। तो जो एक कंट्री स्पेसिफिक है, और डॉट कॉम क्या है? पूरा ग्लोबल स्पेसिफिक है, राइट। तो ये सिंपल हो गया हमारा। अगर यहाँ से मैं ले दूँ कि टॉप लेवल और सेकंड लेवल में एग्जाम्पल में, तो बहुत ही बेहतर एग्जाम्पल होगा ये, ठीक है। डायरेक्ट डॉट कॉम कर रहे हैं, डॉट कॉम या डॉट नेट या डॉट ओ आर जी या डॉट समथिंग, तो वो क्या होगा? वो होगा टॉप लेवल। डॉट इन दिखूंगा, W W dot example dot com dot co dot in, तो क्या हो गया? वो हो गया सेकेंड लेवल डोमेन। यहाँ तक क्लियर हो गया, कोई कंफ्यूजन यहाँ पर है नहीं?
नहीं सर।
रजिस्टर, रजिस्ट्रेशन मतलब क्या होता है? हम तो डोमेन तो ऐसे ही तो नहीं कर सकते हैं भाई। देखो ये अरविंद डॉट कॉम है तो इसको ओपन करेंगे तो खुलेगा नहीं, उसको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, राइट। कि हर डोमेन का एक अपना रजिस्ट्रेशन, जैसे कॉन्टैक्ट नंबर हो गया, मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर तो हमको खरीदना पड़ता है ना। अब खरीदते किसे खरीदते हैं? या तो हमारे जियो का है तो जियो से खरीदते हैं, राइट, या हमारा एयरटेल का है तो एयरटेल से खरीदते हैं, वोडाफोन तो वोडाफोन से खरीदते हैं। उसी तरह से रजिस्ट्रेशन होता है मेरा domain name, name का, राइट। तो मैं बोला कि देखिए भैया मेरे को एक domain name दीजिए tech mahato डॉट कॉम, तो किससे मैं लूँगा? तो हमको लेना पड़ता है जियो से। सपोज मैंने लिया नंबर ली, लेकिन जियो का कंपनी हमको नंबर देता है? नहीं देता है। छोटा छोटा बंदा शोरूम खोल कर बैठा हुआ है या दुकान खोल कर बैठा हुआ है, उसके पास मैं जाता हूँ, डॉक्यूमेंट जमा करता हूँ, दे देता है। तो वो क्या हुआ? वो हुआ मिडिल मैन हो गया। वो क्या होगा? मिडिल मैन, राइट। तो वो हमारे लिए वो डोमेन रजिस्टर कर देता है। उसी तरह से Godaddy क्या हो गया? एक मिडिल मैन हो गया जो हमारे लिए डोमेन रजिस्टर करता है। किससे करता है रजिस्टर? वो एक आईकैन बोल करके ऑर्गेनाइजेशन है जो मेन उसका ऑथोरिटी है, एक ही ऑथोरिटी है मेन, जिसको हम बोलते हैं आईकैन, राइट। वो करता है। तो उसी का फ्रेंचाइजी सब लिया है, Godaddy हो गया या अदर अदर कंपनी हो गया, वो लिया है, राइट।
तो जो अमेज़न देती है वो भी उसी से कनेक्टेड है।
हाँ, अमेजन भी उसी से कनेक्टेड है, राइट। तो हु इज, हु इज क्या है? एक डेटाबेस है जहां पर हमको बताता है कि ये डोमेन किसका है, इसका मालिक कौन है, राइट। मान लीजिए कि मैंने डोमेन परचेज किया, कल को हो सकता है मेरा डोमेन कोई और भी आ, अपना पावर के बल पर ले ले, तो ऐसा नहीं होता है। इसका अपना एक डेटाबेस मेंटेन करता है जो कि वर्ल्ड जो है ऑर्गेनाइजेशन के पास रहता है, जो इसको कोई भी मैनिपुलेट नहीं कर सकता है, राइट। इसीलिए अभी एक नया आ, बहुत दिन से चल रहा है प्रचलन, अभी भी चल रहा है, काफ़ी लोग करते हैं डोमेन फ्लैपिंग। मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि वो बहुत सारा डोमेन परचेज कर रख दिया, सपोज कर दिया कि परचेज किया domain T stall dot com, right. अब कोई बंदा टी स्टॉल ओपन करेगा तो उसको ये domain name चाहिए ना, तो वो बंदा क्या करता है कि बोलता है कि देखिए भी आप टी स्टॉल ओपन किए हैं तो मेरे पास एक domain name है जो मैं आपको सेल करूंगा, बट इसका चार्ज लूंगा एक लाख रुपया। भले वो खरीदा है हज़ार रुपये में खरीदा है या सौ रुपये में खरीदा है, बट उसको बोला मैं एक लाख रुपये चार्ज करूंगा, तो उसको बोलते हैं डोमेन फ्लैपिंग। सस्ता में डोमेन खरीद के अपने पास अपना नाम से रख लेना, कोई नया स्टार्टअप खुल रहा है उस स्टार्टअप को डोमेन सेल करना, राइट। तो वैसे भी बंदा बहुत लोग करते हैं। उसके बाद डीएनएस क्या होता है, मैं बोला कि यहाँ पर domain name मैनेजमेंट सिस्टम की जैसे मैं नाम हिट करूँगा tech Mahato dot com, automatic वो आईपी से कनेक्ट हो जाए। तो ये किसके थ्रू होता है? ये डीएनएस के थ्रू होता है। Domain name सिस्टम या domain name सर्वर बोल सकते हैं। जिस सर्वर रहता है उसके पास इंफॉर्मेशन रहता है आईपी का भी और नाम का भी, कि इस नाम के अगेंस्ट में ये आईपी, ये आईपी के अगेंस्ट में ये नाम, राइट। नेम सर्वर क्या होता है? नेम सर्वर वो होता है जहां पर उस डीएनएस का रिकॉर्ड रहता है, यानी कि जो मैं एंट्री में किया हूं इस नाम के अगेंस्ट में ए आईपी और ए आईपी के अगेंस्ट में ये नाम, तो उसका एक एंट्री रहता है जिसके पास, उसको बोलते हैं name server. Name domain resolution किसको बोलते हैं? रेजोल्यूशन मतलब कन्वर्ट करना, आईपी को नेम में, नेम को आईपी को कन्वर्ट कर रहा है, उसको बोलते हैं हम लोग domain name resolution. सिंपल है, कोई यहाँ पर हार्ड एंड रूल नहीं है, सिंपल हमको समझना है कि एक्चुअली में आ, हमने समझा कि टॉप लेवल डोमेन क्या होता है, सेकेंड लेवल डोमेन क्या होता है, और उसके अंदर में कुछ जो है रजिस्ट्रेशन क्या होता है, रजिस्ट्रार क्या होता है, नेम सर्वर क्या होता है, सिंपल सिंपल चीज़, इसको थोड़ा पढ़िएगा। आप समझते हैं Godaddy का फंडामेंटल। Godaddy का फंडामेंटल क्या है भैया? Godaddy सिंपली क्या है, एक domain registrar है या होस्टिंग कंपनी भी है, जो कि हमारे लिए वो एक डोमेन रजिस्टर करता है एक सर्टेन अमाउंट में। मान लीजिए कि Godaddy ने एक डोमेन लिया सौ रुपया में, हो सकता है वो डैडी वो डोमेन हमको हज़ार रुपये में बेचे या सौ रुपये में बेच दे, डिपेंड करता है उसके ऊपर में। तो Godaddy क्या है, एक मिडिल मैन की तरह काम कर रहा है, जिसका डायरेक्ट कनेक्टिविटी किससे है, मेन डोमेन प्रोवाइडर से है।
तो वो एक क्या हो रहा है, एक हमारा कंपनी है जो कि हमको डोमेन रजिस्ट्रेशन प्रोवाइड करता है, संग में वो होस्टिंग भी प्रोवाइड करता है एक्स्ट्रा। होस्टिंग मतलब जो हम लोग वेब सर्वर बनाए ना ऐसे करके, जो अभी अब ऐसे करके बनाए जो वेब सर्वर, ये वाला जो बनाए वो हमारे लिए ऑलरेडी ये सर्वर बना करके करके देता है, राइट। तो वो भी वो चीज़ हमको प्रोवाइड करता है।